हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Star Knowledge. आज मैं Govinda का 90 दशक के टॉप 15 मूवी के बारे में बताने जा रहा हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक नंबर पे हैं आंदोलन, जो 1991 में रिलीज हुआ था। बजट था 3.7 करोड़ और कलेक्शन था 16.21 करोड़ और इस मूवी को सुपरहिट का टैग मिला था। दो नंबर पे हैं हथकड़ी, जो 1995 में रिलीज हुआ था। बजट था 3 करोड़ और कलेक्शन था 8 करोड़ और इस मूवी को एवरेज का टैग मिला था। तीन नंबर पे हैं किस्मत, जो 1995 में रिलीज हुआ था। बजट था 2 करोड़ और कलेक्शन था 4 करोड़ और इस मूवी को फ्लॉप का टैग मिला था। चार नंबर पे हैं कुली नंबर वन, जो 1995 में रिलीज हुआ था। बजट था 3 करोड़ और कलेक्शन था 21 करोड़ और इस मूवी को सुपरहिट का टैग मिला था। पांच नंबर पे हैं द गैम्बलर, जो 1995 में रिलीज हुआ था। बजट था 5 करोड़ और कलेक्शन था 12 करोड़ और इस मूवी को सेमी हिट का टैग मिला था। छह नंबर पे हैं सजन चले ससुराल, जो 1996 में रिलीज हुआ था। बजट था 4.5 करोड़ और कलेक्शन था 46 करोड़ और इस मूवी को ब्लॉकबस्टर का टैग मिला था। सात नंबर पे हैं माहिर, जो 1996 में रिलीज हुआ था। बजट था 2 करोड़ और कलेक्शन था 3 करोड़ और इस मूवी को डिजास्टर का टैग मिला था। आठ नंबर पे हैं जोरदार, जो 1996 में रिलीज हुआ था। बजट था 1 करोड़ और कलेक्शन था 1 करोड़ और इस मूवी को फ्लॉप का टैग मिला था। नौ नंबर पे हैं छोटे सरकार, जो 1996 में रिलीज हुआ था। बजट था 6.5 करोड़ और कलेक्शन था 6.9 करोड़ और इस मूवी को फ्लॉप का टैग मिला था। दस नंबर पे हैं हीरो नंबर वन, जो 1997 में रिलीज हुआ था। बजट था 6.7 करोड़ और कलेक्शन था 31 करोड़ और इस मूवी को सुपरहिट का टैग मिला था। ग्यारह नंबर पे हैं अग्निचक्र, जो 1997 में रिलीज हुआ था। बजट था 1.5 करोड़ और कलेक्शन था पंचानवे लाख और इस मूवी को फ्लॉप का टैग मिला था।
बारह नंबर पे हैं बनारसी बाबू जो 1997 में रिलीज हुआ था। बजट था पाँच करोड़ और कलेक्शन था 10 करोड़ और इस मूवी को एवरेज का टैग मिला था। तेरह नंबर पे हैं दो आंखें बारह हाथ जो 1997 में रिलीज हुआ था। बजट था तीन करोड़ और कलेक्शन था चार करोड़ और इस मूवी को फ्लॉप का टैग मिला था। चौदह नंबर पे हैं लोहा जो 1997 में रिलीज हुआ था। बजट था एक दशमलव पाँच करोड़ और कलेक्शन था नौ दशमलव सात करोड़ और इस मूवी को सेमी हिट का टैग मिला था। पंद्रह नंबर पे हैं दीवाना मस्ताना जो 1997 में रिलीज हुआ था। बजट था सात करोड़ और कलेक्शन था 27 करोड़ और इस मूवी को सुपर हिट का टैग मिला था।